So hi everyone, this is Saurabh Thakur and this lecture is on Gayatri Chakravorty Spivak. Gayatri Chakravorty Spivak वैसे देखा जाए तो पोस्ट कॉलोनियल Literary Theory में बहुत बड़ा नाम है, लेकिन पोस्ट कॉलोनियल वाली जो मेरी सीरीज थी उसमें मैं कवर नहीं कर पाया, तो मैं Feminism में कवर कर रहा हूँ क्योंकि ये Feminism में भी आएगी, Poststructuralism में भी आएगी और Postcolonialism में भी आएगी, ठीक है। तो इसीलिए मैं सारी प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा Postcolonialism और Feminism, Poststructuralism, सारी प्लेलिस्ट में इस वीडियो को मैं ऐड कर दूंगा, इस लेक्चर को ऐड कर दूंगा, इसे देखना मत भूलना। और बहुत मजा आने वाला है, बहुत नई नई चीजें आज पता लगने वाली है हमें, ठीक है। तो Gayatri Chakravorty Spivak जो थी, she was an Indian, she is an Indian, she was born in 1942 and she is still alive, और बहुत ही होशियार औरत है ये। और अगर आप देखें इनकी, एक बार आप फोटोग्राफ देखें अगर गूगल पे, तो मतलब she is totally boy cut woman and a very strong woman, है ना। It seems like she is a very strong woman, just like the ideas she gives us. तो उसी तरह से एक लुक भी है इस राइटर की। तो Gayatri Chakravorty Spivak दो चीज़ों के लिए बहुत फेमस है, ठीक है। पहला तो है कि Can the Subaltern Speak, एक वर्क जो लिखा है। दूसरा है she was a great translator, ठीक है। She translated Jacques Derrida's of Grammatology, ठीक है, वो मैं अभी लिखूंगा। लेकिन उससे पहले थोड़ा पर्सनल लाइफ की अगर हम बात करें तो she, she was born in Kolkata, India. She is an Indian scholar, literary theorist and she is currently a professor in Columbia University, ठीक है। और स्टार्टिंग की स्कूलिंग वगैरह कोलकाता से ही, उसके बाद अब्रॉड चली गई, फिर पॉल दीमन वगैरह वगैरह लोगों से, बड़े-बड़े लोगों से मिली और आज एक बहुत बड़ी स्कॉलर है। और दूसरी बात यह है she was also awarded with Padma Bhushan, जो कि थर्ड हाईएस्ट अवार्ड है इंडिया का, ठीक है। तो उससे पहले मैं बता दूं कि मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाए, मेरे बारे में जानना है और वीडियोस देखनी है अगर, लेक्चर्स आपको चाहिए तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर आपके काम की सारी प्लेलिस्ट होगी, जो भी आपके काम का होगा देखिए और मजे लीजिए। Gayatri Chakravorty Spivak शुरू करते हैं। She translated of Grammatology, of Grammatology, देखो ये ध्यान रखना है, ये डेरिडा ने लिखा है वर्क, डीकंस्ट्रक्शनिस्ट था डेरिडा, उस पर मैं वीडियो बना चुका हूं, देख लेना, ठीक है। ऑफ Grammatology ये ओरिजिनली पब्लिश हुआ था 1967 में, लेकिन जब Gayatri Chakravorty Spivak ने इसे ट्रांसलेट किया तो वो ट्रांसलेट कब किया, 1976 में, ठीक है। इसी का उल्टा कर देना है आपने, 67 में ओरिजिनली पब्लिश्ड, 1976 में ट्रांसलेशन। अब इसमें क्या हुआ कि Gayatri Chakravorty Spivak ने कुछ एक इंट्रोडक्शन दी, ट्रांसलेटर्स इंट्रोडक्शन इस वर्क को, तो उसमें इसने कुछ अपने आइडियाज भी बताए, इसीलिए उस चीज के लिए जानी जाती है, ठीक है। दूसरा है इसका बहुत फेमस वर्क जो है वो है Can the Subaltern Speak question mark 1988, ठीक है। Can the Subaltern Speak. तो सबसे पहले तो हमें यह समझना होगा कि सबाल्टर्न का मीनिंग क्या है, सबाल्टर्न का मतलब क्या होता है, सबाल्टर्न होता क्या है। देखो सबाल्टर्न एक ऐसा ग्रुप है, सबसे पहले तो मैं बताऊं कॉइन किसने किया है, एंटोनियो ग्रामशी, एंटोनियो ग्राम्शी की मैं वीडियो बना चुका हूँ, कल्चरल Hegemony जिसका कंसेप्ट है। एंटोनियो ग्राम्शी की वीडियो नहीं देखी तो देख लेना, समझ में आएगा। ये Feminism पे सातवां लेक्चर है, इससे पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो देख लेना, तभी जाके ये चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। तो एंटोनियो ग्राम्शी ने कॉइन की थी टर्म सबाल्टर्न, ठीक है। अब सबाल्टर्न का मतलब है कोई भी ऐसा group which is socially, politically and geographically outside the power structure, outside the hegemonic power structures, ठीक है। Hegemony मैंने बताया था क्या है। Hegemony होता है जब हम किसी के कंसेंट से रूल करते हैं, ठीक है, किसी की मर्जी से, किसी के इमोशन के साथ, उसको किसी के, किसी का दिल जीत लिया, उसके बाद उसके ऊपर रूल कर लिया, इस हिसाब से। तो ये कहता है कि जो भी एक सबाल्टर्न पावर स्ट्रक्चर है, जो कि एक रूलिंग पावर है सोसाइटी में, उससे अलग, मतलब कि इन सबाल्टर्न ऐसे लोग होते हैं, एक ऐसी क्लास होती है जिसका किसी भी चीज़ पे कोई हक नहीं होता है, जिनका कोई वजूद नहीं होता है, जिनको सोशली, पॉलिटिकली और ज्योग्राफिकली बिल्कुल साइड में रखा होता है। ऐसे लोग जो कि मान लो इंडिया में कोई ऐसे लोग हैं जो बाहर से आए हैं, ठीक है, माइग्रेंट्स है या फिर वो रिफ्यूजीज है, कुछ भी है, उन्हें इंडिया की सिटीजनशिप नहीं मिल रही, लेकिन फिर वो यहाँ है लीगली इलीगली जैसे भी है, लेकिन उन्हें यहाँ के हक नहीं मिल रहे हैं, ठीक है, उन्हें वो सारी फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही है जो कि एक आम नागरिक को मिलती है। तो वो लोग होते हैं सबाल्टर्न। तो एंटोनियो ग्राम्शी ने सबाल्टर्न उन्हीं लोगों को कहा है जिन्हें, जो कि एस्टेब्लिश्ड इंस्टीट्यूशंस होते हैं हमारी सोसाइटी में, जिन्हें इन सारी चीजों से दूर रखा जाता है और उन्हें कुछ भी नहीं समझा जाता। मतलब एक हिसाब से, एक हिसाब से अगर हम जनरली बात करें तो सबाल्टर्न का मतलब है लोअर क्लास, ठीक है। लोअर क्लास मतलब कि किसी भी बिहाफ पे आप कर सकते हो उन्हें, या फिर माइनॉरिटीज भी वो हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। सबाल्टर्न मतलब कि जो चीजों से वंचित है, have nots एक हिसाब से, जो कि मार्क्सिस्ट, Marxism वाला कंसेप्ट है, have nots, तो सबाल्टर्न है। अब जो Gayatri Chakravorty Spivak है वो सबाल्टर्न की काफी बात करेगी, तो इसीलिए फीमेल्स की भी बात करेगी, तो फीमेल इसीलिए ये इसमें भी Feminism में भी आती है। अब इसने खुद बोला है, जैकरी, Gayatri Chakravorty Spivak ने खुद बोला है, खुद को क्या बोला है, प्रैक्टिकल कि मैं क्या हूं, है ना, I am practical feminist Marxist deconstructionist, ठीक है जी। इसने खुद बोली है अपने को ये बात कि मैं हूं एक प्रैक्टिकल फेमिनिस्ट मार्क्सिस्ट डिकंस्ट्रक्शनिस्ट, डिकंस्ट्रक्शनिस्ट, ठीक है, ढंग से बोला भी नहीं जाता है ये। Practical feminist Marxist, practical Marxist feminist है शायद, है ना, मार्क्सिस्ट पहले फेमिनिस्ट बाद में है, ठीक है, अगर पर्टिकुलरली अगर हम बात करें, ठीक है। तो खुद को इसने बोला है कि मैं मार्क्सिस्ट भी हूँ, फेमिनिस्ट भी हूँ और एक डिकंस्ट्रक्शनिस्ट भी हूँ, ठीक है। Poststructuralism में आती है तो इसका मतलब ये डिकंस्ट्रक्शनिस्ट भी है। Of Grammatology यक्स डेरिडा के वर्क को इसने ट्रांसलेट किया है, तो है। ट्रांसलेशन की अगर मैं बात करूं तो महाश्वेता देवी के भी इसने ब्रेस्ट स्टोरीज है या फिर माइंड मैप्स कुछ ऐसा कोई टाइटल है, उनको भी इसने ट्रांसलेट किया है। तो as a translate, as a translator भी इसका बहुत बड़ा रोल है लिटरेचर में, ठीक है। तो ये तो हो गए इसके कुछ वर्क्स, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। अब मैं आपसे बात करूंगा इसकी, मैं अभी आपको एक टर्म भी बताऊंगा स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक, एक टर्म और भी आपको बताऊंगा जिसका नाम है Epistemic Violence, है ना। आप बने रहो बस मेरे साथ, टेंशन नहीं लेनी है, मजा लो, टेंशन नहीं लो, मजा लो, ठीक है। अब मैं पहले आपको बताऊंगा कि Can the Subaltern Speak में ये क्या बात करती है। अब ये इसमें कहती है कि सबाल्टर्न ऐसे लोग हैं, एक हिसाब से ये सबाल्टर्न को कहती है कि ये लोग हैं Third World वाले लोग। Third World पोस्ट कॉलोनियल में मैं अच्छे से समझा चुका हूँ आप लोगों को कि Third World एक ऐसा वर्ल्ड है जहाँ पे किसी ने रूल किया है, जिसने कभी कॉलोनाइज किया गया है उनको, जो कि पिछड़ा हुआ एक वर्ग माना जाता है, ठीक है। Occident और Orient का मैंने आपको कंसेप्ट बताया है, ठीक है। तो Occident होते हैं जो वेस्टर्न पीपल है, ईस्टर्न वालों को वो Orient समझते हैं, मतलब कि डाउन ट्रोडन समझते हैं, कम समझते हैं खुद से। तो ये जो Third World है ये कहती है कि जो वैसे जो सबाल्टर्न है वो बेसिकली वो लोग हैं जो Third World में आते हैं, और इसीलिए इन्हें बोलने का मौका नहीं मिलता, मतलब कि इन्हें अपनी आवाज़ उठाने का मौका नहीं मिलता। तो ये इसने सती प्रथा की बात की है। सती प्रथा की अगर मैं बात करूँ तो आपको पता तो है ही, आप लोग सभी लोग इंडियंस हो, तो सती प्रथा एक थी कि जब कोई पति मर जाता था तो उसी के साथ उसकी पत्नी को भी जला दिया जाता था। तो अब ये कहती है Gayatri Chakravorty Spivak कहती है कि when Britishers came in India they outlawed this sati pratha, ठीक है, उन्होंने इस चीज को खत्म कर दिया। And they said that yes we saved, white men saved brown women from brown men, ठीक है। उन्होंने ये रियलाइज करवाया सोसाइटी में कि भाई हम बेस्ट हैं, हमने आप लोगों को आप ही के जैसे लोगों से बचाया है। हालांकि वो एक हिसाब से हेजेमोनिक रूल हुआ ना, उन्होंने बस एक हिसाब से दिल जीत लिया औरतों का या फिर सोसाइटी का कि हाँ भाई हम आपका दिल जीत रहे हैं, हमने आपके लिए ये काम किया कि हमने सती प्रथा खत्म कर दी। हालांकि उससे बहुत सारी लड़कियों का, औरतों का फायदा हुआ, लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि जो वो हेजेमोनिक जो एक उन्होंने चीज चलाई कि रूल बाय कंसेंट जो उन्होंने किया, उससे नुकसान भी बहुत हुआ। उसके बाद जो विमेन की आवाज़ थी वो और ज़्यादा दब गई, उनकी वॉइस जो है और ज़्यादा वो लोग म्यूट हो गए, क्योंकि फिर, फिर ब्रिटिशर्स ने रूल करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो उनकी जो कुछ भी उनके अत्याचार थे वो सबको सहने पड़े। तो बात ये यही कहती है सती प्रथा की कि सती प्रथा पहले था, वो आए, उन्होंने खत्म किया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके बाद फिर से वो सारी चीज़ें दोबारा से वापस हो गई, उन्होंने हम पे रूल करना शुरू कर दिया, जिससे कि विमेन की आवाज़ फिर से दब गई। इसीलिए ये Feminism में आती है, क्योंकि ये फीमेल के राइट्स की भी बात करेगी, ठीक है। और साथ में ये Postcolonialism की बात तो कर ही रही है कि जो भी कॉलोनीज वगैरह ब्रिटिशर्स की बात कर रही है कि उन्होंने कॉलोनीज बनाई या फिर किसी ने रूल किया, कंसेंट से किया, हेजेमोनिक तरीके से किया या फिर वॉलेंस से किया, जैसे भी किया, इसलिए ये Postcolonialism में आती है, ठीक है। अब डीकंस्ट्रक्शनिस्ट ये इसीलिए है क्योंकि इसने सती प्रथा की चीज़ को, इस आइडिया को डीकंस्ट्रक्ट किया, ठीक है। डीकंस्ट्रक्ट मैंने बताया था किसी चीज़ को तोड़ मरोड़ कर उसमें से कुछ वो नया मीनिंग निकाल कर लेकर आना जो कि उसमें कहीं छुपा हुआ है। Deconstruction is the thinking of the unthought, right? Thinking of the unthought का मतलब है डीकंस्ट्रक्शन, ठीक है, किसी चीज को तोड़ मरोड़ के उससे कुछ नया बाहर लेकर आना, ठीक है। तो Can the Subaltern Speak में ये सारी चीजों की ये बात करती है, ठीक है। अब इसमें ये एक और चीज की बात करती है जो टर्म मैं आपको समझाने वाला हूं, ठीक है। ऊपर लिख देता हूं टर्म, Epistemic Violence, अब ये Epistemic Violence क्या चीज़ है? देखो एपिस्टेमोलॉजी आपको पता होगा, जो नॉलेज से रिलेटेड चीज़ होती है। ये कहती है, इसने दो तीन लोगों को रिडिक्यूल भी किया, मिशेल फूको को इसने रिडिक्यूल किया, डिल्यूज को इसने रिडिक्यूल किया कि आप लोगों ने क्या किया कि आपने यूरोसेंट्रिक जो सोच थी उसको आपने सुपर बताया, सुपीरियर बताया, जिससे कि क्या हुआ कि जो कॉलोनाइज्ड जो लोग थे जिन पर रूल किया जा रहा था उनको लगा कि नहीं हम लोग तो बेवकूफ़ है, हमारा कल्चर तो बहुत वीक है, ठीक है, हम तो, हमारा तो कोई वजूद ही नहीं है। तो Epistemic Violence का मतलब होता है rule by knowledge, rule by knowledge. जब आप नॉलेज से रूल करते हो, आप ऐसी ऐसी नॉलेज वाली बातें करते हो कि अगले को लगता है कि यार यही बंदा सुपीरियर है, हम तो कुछ है ही नहीं। आपने यूरोसेंट्रिक चीज़ों को, यूरोपियन चीज़ों को, यूरोपियन कंट्रीज की जो कुछ भी चीज़ें थी, उनकी जो सोच थी, उनका रहने सहने का, पहनने का, खाने पीने का तरीका था, उसको आपने सुपीरियर बताया। तो ये उसने कहा कि ये भी एक हिसाब से Epistemic Violence इसने उसको नाम दिया, ठीक है। एपिस्टिक, Epistemic Violence जो आइडिया है वो Gayatri Chakravorty Spivak ही लेकर आई है, ठीक है, नाइनटीन एटीज़ में, इस वर्क में, Can the Subaltern Speak में, इसमें नाइनटीन एटीज़ में ही है क्योंकि नाइनटीन एटी एट में ये वर्क आया। अब ये Epistemic Violence आपने याद रख लेना है, ठीक है। और इसने अब Postcolonialism का आपको मैं थोड़ा बताता हूँ ना, एक वर्क है इसका, उसमें ये Postcolonialism की क्या बात करती है वो सुनना, कि वो आए कब्र पर, वो आए हमारी कब्र पर अपने हम सफ़र के साथ। एक मेरा बहुत खास मित्र है तेजेंद्र, फ्लेमिंगो लिटरेचर के नाम से उसका चैनल है, उसने लिखा है कि वो आए कब्र पर मेरी अपने हम सफ़र के साथ, कौन कहता है कि मरने के बाद जलाया नहीं जाता। वाह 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 वाह। तो चलो अब थोड़ा सा आपको फ्रेश करने के लिए मैंने बोला, अ, शायरी, तो अभी मैं आपको बता रहा हूं a critique, C R I T I Q U E, a critique of post colonial reason 1999, ठीक है, a critique of post colonial reason. ये जो वर्क था इसने लिखा Gayatri Chakravorty Spivak ने। तो इसमें ये क्या बात बोलती है कि कई लोग थे जो यूरोपियन मेटाफिजिक्स थे, जैसे कि कांत थे, Immanuel Kant, K A N T, Hegel, ये बहुत बड़े फिलोसफर्स थे। इन्होंने भी इस चीज़ की बात नहीं की। इन्होंने कहा कि इन्होंने जो ये सबाल्टर्न जो चीज़ें थी इन आवाज़ों को दबाया, यहाँ तक कि इन्होंने नॉन यूरोपियन जो लोग थे उनकी आवाज़ को भी दबाया, उनको डिस्कस नहीं किया, इन्होंने उनके बारे में डिस्कशन नहीं की, इन्होंने यूरोपियन चीज़ों को ही बेस्ट बताया, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें, तो critique of post colonial reason, इसलिए Postcolonialism में ये आएगी और इसका काफ़ी बड़ा नाम भी है, ठीक है। अब आती है आपकी सबसे इंपॉर्टेंट टर्म जो कि है स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म, ठीक है। अब स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म क्या बला है बताते हैं। स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म अब देखो भाई, अब आपको पता तो है कि स्ट्रेटेजी क्या होता है। स्ट्रेटेजी होता है कोई भी स्ट्रेटेजी जो आप बनाते हो एग्जाम के लिए, नेट के लिए भी आप स्ट्रेटेजी बना रहे हो, कोई प्लान कर रहे हो आप, ठीक है, कोई चीज। तो भाई बात यह है कि इस स्ट्रेटेजी की एसेंशियलिज्म, इस स्ट्रेटेजी की अब जरूरत महसूस होने लगी है। कोई ऐसी एक स्ट्रेटेजी, अब वो स्ट्रेटेजी क्या है? सिंपल सी बात है, ये कहती है एक ऐसी स्ट्रेटेजी जिसमें कि आप मान लो अभी आजकल मैं अगर कांग्रेस की बात करूं तो कन्हैया कुमार जो है कॉमरेड, वो कांग्रेस में मिल गए हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि वो लोग अलग है, कांग्रेस अलग है, लेफ्टिस्ट अलग है, उनकी आइडियोलॉजी अलग है, पार्टी अलग है, लेकिन उन्होंने क्या किया कि अगर हमें भाजपा के अगेंस्ट लड़ना है, अगर हमें इस देश में कुछ बदलाव लाना है, अगर हमें आगे बढ़ना है, अपना फ्यूचर देखना है, तो हमें इकट्ठा होना पड़ेगा, ठीक है। उन्होंने ये डिसाइड किया। तो जब ऐसी चीज होती है कि मान लो बहुत सारी फीमेल्स हैं, है ना, कोई रेडिकल Feminism में आती है, कोई ब्लैक Feminism में आती है, कोई लिबरल में आ जाएगी, कोई किस में आ जाएगी, कोई कंस्ट्रक्टिविस्ट आ गई, कोई इको Feminism हो गया, कोई कुछ हो गया, ये सारी ब्रांचेस अलग है, लेकिन एक ऐसा पॉइंट जहां पर ये सारे लोग इकट्ठा हो जाएंगे और एक कॉमन कॉज के लिए लड़ाई लड़ेंगे, ठीक है। सोसाइटी में एक कॉमन कॉज की जब वो लड़ाई लड़ेंगे तो उसे कहा है स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म Gayatri Chakravorty Spivak ने कि सभी लोग इकट्ठे हो जाओ एक कॉमन कॉज के लिए, कॉमन लड़ाई के लिए। अब जैसे किसान आंदोलन चल रहा है, मैं हिमाचल से हूं, आप मध्य प्रदेश से हो या फिर दिल्ली से हो, कहीं भी हो, तो एक स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म उसमें यह है कि भाई किसान जहां जहां के भी है, आपका कोई भी धर्म है, आप चाहे मुसलमान हो, आप चाहे सिख हो, आप चाहे हिंदू हो, एक किसान आंदोलन है जिसमें सभी लोग इकट्ठा हो जाएंगे। तो वो है स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म, जिसमें बहुत अलग अलग तरह के लोग, Feminism में भी इसने विमेन को भी खासकर कहा है कि आप सभी लोग इकट्ठा हो जाओ, अपने हक की लड़ाई लड़ो, या फिर कोई भी है। तो ये जो एक कंसेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को उसने कहा है स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म, ठीक है। तो ये है स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म। अब Gayatri Chakravorty Spivak हालांकि बाद में कहती है कि भाई मैं, मेरी जो ये टर्म थी इसको मिस इंटरप्रेट किया गया, मेरा बोलने का ये मतलब नहीं था, पर हालांकि उसने मना भी नहीं किया कि मैंने ऐसा मतलब बिल्कुल भी नहीं बोला है, पर इसने ये बात बोली कि इस चीज़ को मिस इंटरप्रेट किया गया। अब जिस तरीके से किया गया भाई मैं तो उसी तरीके से आपको समझा रहा हूँ जो मैंने पढ़ा, जिस तरीके से इसकी एक्सप्लेनेशन मुझे मिली। तो इसका मतलब यही है, एक टेम्पररी एक सॉलिडेरिटी होती है, मतलब कि टेम्पररी थोड़े टाइम के लिए सॉलिडेरिटी मतलब एकता, यूनिटी आप दिखाते हो किसी कॉमन लड़ाई के लिए, किसी कॉमन कॉज के लिए। फीमेल्स भी हो सकती है कि अपने जो राइट्स है विमेन के उसके लिए वो लड़े, सारी विमेन इकट्ठा होकर लड़े, ठीक है, तो वो भी चीज़ हो सकती है। ये पॉलिटिक्स से भी रिलेटेड हो सकता है कि आप भाजपा के, मान लो भाजपा इस टाइम रूलिंग पार्टी है तो पांच पार्टियां और है वो इकट्ठी हो गई कि बस भाजपा को हराना है, ठीक है, तो वो भी स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म में आएगा, ठीक है। तो ये टर्म है Gayatri Chakravorty Spivak की स्ट्रेटेजिक एसेंशियलिज्म, ठीक है। चलो जी, अब मुझे लगता है कि मैंने मैक्सिमम चीज़ें बता दी है। अब मैं आपको वर्क्स बताऊंगा तीन चार इसके। चलो, death of, death of discipline, In Other Worlds, In Other Worlds, ठीक है, Other Asias, Other Asias, Outside the Teaching Machine, Outside the, इसकी डेट्स भी बताऊंगा अभी, टेंशन नहीं लेनी है। आउटसाइड द टीचिंग मशीन, ठीक है। अब इसकी मैं आपको डेट्स भी बताता हूँ, ईयर्स बताता हूँ, पब्लिकेशन, क्योंकि अब इतना याद रख पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। मुश्किल तो कुछ भी नहीं है, नामुमकिन तो कुछ नहीं है इस दुनिया में, लेकिन यह कि टाइम फिर ज़्यादा लग जाता है लेक्चर प्रिपेयर करने में ना। Death of a Discipline की मैं आपको बताता हूँ ईयर 2003, 2003 में ये आया, और इन Other Worlds आया आपका 1987 में, 1987 में इन Other Worlds आया। और मैंने आपको बताया Other Asias 2008, 2008, ठीक है। आउटसाइड the teaching machine ये आया आपका 1993 में, 1993 में। दो तीन वर्क्स मैं आपको और बताता हूँ, ऐसे ही सुन लो, थोड़ा लंबा टाइटल है ना। An Aesthetic Education in the Era of Globalization, ठीक है, I repeat, An Aesthetic Education in the Era of Globalization, 2012 में ये वर्क आया है Gayatri Chakravorty Spivak का, ठीक है। एक मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, यहां लिखता हूं, myself must I remake, ठीक है। अब ये इसकी डेट है, इसका सबटाइटल सुन लो आप, Life and Poetry of W B Yeats. W B Yeats का आपने नाम सुना होगा, जिसने लेडा एंड द स्वॉन लिखा है, जायर लिखा है, turning turning in the widening gyre, the centre can not hold, mere mere anarchy loosed upon the world, कुछ ऐसी ऐसी जो लाइंस है 1974 में, ठीक है। अब इसके बारे में मैं आपको मजेदार बात बताता हूँ कि ये जो my self must I remake जो ये चीज़ है, ये इसकी डिजर्टेशन थी, है ना, ये इसकी डिजर्टेशन वर्क था डब्ल्यू बी यीट्स पे। तो my self must I remake, तो मैं वही मैंने पिछली वीडियो में भी बात की थी कि हमारा डिजर्टेशन वर्क, रिसर्च वर्क ही इतना खतरनाक हो कि उसको दुनिया पढ़े, है ना। तो ये हो गए वर्क्स, इतने वर्क्स काफ़ी है ना, इससे ज़्यादा नहीं। तो मेन तो आपने वही याद रखने जो मैंने आपको बताया, Can the Subaltern Speak of Grammatology को इसने ट्रांसलेट किया, Critique of Postcolonial Reason वो भी इंपॉर्टेंट वर्क है, ठीक है। उसके बाद जो ये वर्क्स मैंने आपको बताए ये भी आपने याद रख लेने, ठीक है। आपका काम बन जाएगा भाई Gayatri Chakravorty Spivak से। मेरे को नहीं लगता है अब कि कोई क्वेश्चन आए और आप कर ना पाओ, है ना। 90% चांस है कि आप कर लोगे, ठीक है, इतना काफ़ी है, ठीक है। तो ये था जी Gayatri Chakravorty Spivak का। इसको ज़रूर अगर आपको अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। वैसे मैं बहुत कम बोलता हूँ, लेकिन मैंने सुना है कि अगर वीडियो लाइक हो तो ज़्यादा लोगों को रिकमेंड होता है, चैनल आपका। तो इसीलिए अगर पसंद आता है तो लाइक कर दिया, मतलब भूल भूलना नहीं, मतलब ठीक है। और दोस्तों को तक पहुंचाओ अगर आपको लगता है कि देखो नॉलेज एक ऐसी चीज़ है जो बांटने से बढ़ती है, मैं ये मानता हूँ, है ना। तो कई लोग ये कहते हैं, सोचते भी है कि नहीं हम उसको नहीं बताएंगे जो हम पढ़ रहे हैं, हम अपनी स्ट्रेटेजी शेयर नहीं करेंगे, अपने नोट्स शेयर नहीं करेंगे। तो मुझे लगता है वो इंसान एक बहुत सीमित सोच रखता है और एक बहुत सीमित अवधि तक ही उसका सब कुछ चलता है, ठीक है। तो जितना आप ज्ञान बांटोगे उतना आपका ज्ञान बढ़ेगा, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना। तो इसीलिए अगर आपको लगता है कि सारी चीज़ें अच्छी है तो अपने दोस्तों से भी ये बांटो, शेयर करो, ठीक है, नॉलेज को शेयर करो, ठीक है। ठीक है, फिर बाय, है ना। और मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Dana Multitasker, वहाँ पे मज़ेदार मेरी पूरी प्रोफाइल विजिट करोगे, एक हफ्ता बीत जाएगा और उससे एक अगला हफ्ता हैंगओवर में बीत जाएगा। <laughs> चलो ठीक है, बाय, एंजॉय your life.